हेलो एवरिवन वेलकम है आपका मेरी चैनल हेल्थ अड़ा 24-7 में फ्रेंड्स काला चना इंडियन फूर्ड्स का एक एहम हिस्सा है इसे कई तरह से पकाया और खाया जाता है लेकिन उबले हुए काले चने को खाना हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है इसमें प्रोटीन, फाइबर, विटामिन्स और मिनरल्स भरपूर मात्रा में होते हैं जो शरीर को पोशन देने के साथ साथ कई बिमारियों से बचाव करने में भी हेल्प करता है तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं उबले हुए काले चने खाने के पाश अद्दभुद भायतों के बारे में नमबर पन उबले हुए काले चने वजन घटाने में मदद करते हैं इसमें मौजूद फाइबर, डाइजेस्टिव प्रोसेस को धीमा करता है जिससे पेट लंबे समय तक भरा रहता है और बार बार भूप नहीं लगती है या कैलरी की खपत को कम करता है जिससे वजन घटाने की प्रोसेस में तेजी आती है अगर आप अपना वजन घटाना चाहती है तो उबले हुए काले चने को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें नमबर टू काले चने का Glycemic Index गम होता है जो इसे diabetes के मरीजों के लिए फाइदी मन्द बनाता है या blood sugar का लेवल कंट्रोल करता है और अचानक blood sugar बढ़ने से रोपता है डाइबिटीज के मरीजों के लिए उबले हुए काले चने को खाना बेहत फाइदिमन्द साबित होता है 4. काले चने में प्रोटीन का एक प्रमुक्स रोथ है जो मसल्स की मरम्मत और विकास करने में मदद करता है यह विसेज रूप से उन लोगों के लिए फाइदिमन्द है जो नियमित रूप से एक्सरसाइस करते हैं या फिटनेस को लेकर जादा सीरियस है काले चने को खाने से मसल्स की ताकत बढ़ती है और शरीर का एनर्जी लेवल भी बढ़ता है 5. काले चने में पोटेशियम, मैगनेशियम और फालिट होते हैं जो दिल की हेल्थ के लिए फाइदिमन्द होते हैं यह बलड प्रेशर को कंट्रोल करता है और दिल की नसों में खून के फ्लो को सही रखता है इसके नियमित सेवन से दिल की विमारियों का खत्रा कम होता है तो friends, thanks for watching my video ऐसे ही वीडियोज को देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कर देग जिस से ऐसे ही वीडियोज आपको मिलती रहें तो मिलते हम next वीडियो में एक new information के साथ